सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, दबाएँ इस घंटे को, पाएँ लेटेस्ट खबरें सबसे पहले।
सलमान खान ने ऐसे बिताई जेल में दूसरी रात, कहा सैफ और दूसरे स्टार्स ने फंसाया। जब सलमान के पास यह खबर पहुँची कि जमानत पर सुनवाई करने वाले जज का ट्रांसफर हो गया है तो वे फिर से उदास हो गए। कुछ देर तक वे बैरक के चक्कर काटते रहे और फिर देर रात करीब 11 बजे लेट गए। खास बातें जेल में ज्यादा वक्त चुप रहे सलमान गार्ड से कहा सैफ और बाकी स्टार्स की वजह से फंसा जज के तबादले की खबर पता चलने पर परेशान हो गए सलमान। नई दिल्ली, बॉलीवुड के सुल्तान की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। दरअसल सलमान खान को 18 साल पुराने काला हिरण शिकार मामले में 5 साल की सजा सुनाई गई है और इसके बाद से ही उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। सलमान खान जोधपुर जेल में बंद हैं और जेल में उनकी दूसरी रात भी मुश्किलों भरी रही। दरअसल सलमान खान जेल में काफी देर तक चुप रहे। हालाँकि उन्होंने गार्ड्स से बात की। इस दौरान उन्होंने गार्ड्स के साथ मजाक भी किया और कहा कि उन्हें सैफ अली खान और बाकी स्टार्स ने मिलकर फंसाया है। ऐसे गुजरी सलमान की जेल में दूसरी रात। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शुक्रवार को पर सुनवाई हुई थी, जिसके बाद उन्होंने अपना फैसला शनिवार के लिए सुरक्षित रख लिया था और सुनवाई के बाद सलमान को वापस जेल लाया गया था। सलमान ने शुक्रवार को सुबह कुछ नहीं खाया था, लेकिन दोपहर को उन्होंने खाना खाया था, जिसके बाद वह अपने बैरक में सोते रहे। शाम को उठने के बाद उन्होंने दो घंटे एक्सरसाइज की और फिर चाय पी। जेल में रात के वक्त डिनर में रोटी, चने की दाल और लौकी की सब्जी बनी थी, लेकिन सलमान ने रात को खाना नहीं खाया। दोपहर को उनकी बहन अलवीरा और अर्पिता उनके लिए खाना लेकर गई थी, लेकिन जेल प्रशासन का कहना है कि एक्टर ने जेल का खाना ही खाया था। गार्ड्स ने बात करते वक्त जब उनसे उनकी शादी के बारे में पूछा तो उन्होंने हँसी मजाक में जवाब देते हुए कहा कि पहले बच्चे फिर शादी। इसी बीच जब सलमान के पास यह खबर पहुँची कि जमानत पर सुनवाई करने वाले जज का ट्रांसफर हो गया है तो वे फिर से उदास हो गए। कुछ देर तक वे बैरक के चक्कर काटते रहे और फिर देर रात करीब 11 बजे लेट गए। हालाँकि वे यहाँ मच्छरों से काफी परेशान रहे। वहीं को दोपहर बाद जेल की वर्दी दी जानी थी, लेकिन उन्हें वर्दी नहीं मिली। बेल पर आज फैसला सुनाने वाले थे जज। गौरतलब है कि सलमान खान के केस की सुनवाई कर रहे जज का शुक्रवार रात को तबादला हो गया है, जिसके बाद सलमान खान की बेल को लेकर संशय बना हुआ है। क्या है पूरा मामला? सलमान पर आरोप है कि फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान एक और दो अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की देर रात को लूणी थाना इलाके के कांकाणी गाँव में दो काले हिरणों का शिकार किया था। इस दौरान उनके साथ कार में उनके फिल्म के को स्टार सैफ अली खान, तबू, नीलम, सोनाली बेंद्रे के साथ ही स्थानीय निवासी दुष्यंत सिंह भी मौजूद थे। गवाहों ने कोर्ट को बताया था कि सलमान खान ने हिरणों का शिकार किया तो उस समय ये सभी आरोपी जिप्सी में सवार थे। गोली की आवाज सुनकर गाँव वाले वहाँ एकत्र हो गए थे। ग्रामीणों के आते ही सलमान कार लेकर वहाँ से भाग निकले। हिरणों के शव पाए जाने के बाद इन सभी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई गई थी।